शंकर भगवान और माता पार्वती का बड़ा ही सुंदर विवाह हुआ। श्री शुकदेव जी महाराज ने राजा परीक्षित को मनु महाराज की तीन पुत्रियों का वर्णन सुनाया और उसके बाद अब दो पुत्रों का वर्णन सुनाते हैं। कहा कि मनु महाराज के दो पुत्र हैं, प्रिय वृत्तो उत्तानपादो शत्रुपा पतई सुतो वासुदेवस्य कल्याण रक्षायाम जगच्छुतो। कहा कि मनु महाराज के दो पुत्र हैं, प्रियव्रत और उत्तानपाद। तो इनमें से जो उत्तानपाद नाम के जो पुत्र हैं उनकी पत्नी का नाम है सुनीति। और जो सुनीति नाम की पत्नी है और नीति पर चलती है, यथा नाम तथा गुण, जैसा इनका नाम है वैसे ही इनमें गुण है, नीति पर चलती है। लेकिन राजा के कोई पुत्र नहीं था। तो एक दिन सुनीति ने कहा कि स्वामी आपके कोई पुत्र नहीं है और आपको वंश चलाने के लिए पुत्र की आवश्यकता होगी, इसलिए आप दूसरा विवाह करोगे। राजा ने कहा कि अरे देवी आप ये क्या कहती है, मैं आप जैसी सुंदर पत्नी को त्याग करके और किसी के चक्कर में आखिर क्यों पड़ूं। तो सुनीति ने कहा कि नहीं स्वामी, आप दूसरा विवाह कर लीजिए क्योंकि आपको वंश चलाने के लिए पुत्र की आवश्यकता होगी। तो राजा ने कहा कि ठीक है देवी। राजा ने विवाह किया सुरुचि नाम की कन्या से। तो जब सुरुचि घर में आई तो सुरुचि ने कहा कि ये कौन है? राजा ने कहा ये हमारी पूर्व पत्नी है, इनके कोई पुत्र नहीं हुआ था इसलिए तुमसे विवाह किया। तो सुरुचि ने कहा कि अगर ये इस घर में रहेगी तो मैं नहीं रहूंगी। तब सुनीति ने कहा कोई बात नहीं, मैं चली जाऊंगी। और सुनीति वहां से चली गई है वन में। सुरुचि रहने लगी और सुनीति संतों की सेवा करती है और वन में ही उनके एक पुत्र हुआ जिनका नाम ध्रुव पड़ा है। और सुनीति वन में संतों की सेवा करती, सत्संग करती। तो एक दिन संतों ने कहा कि आप बड़ा हमारी सेवा करती हो तो आप कोई वरदान मांगो। तो सुनीति ने कहा कि अरे अगर आप वरदान देना चाहते हो तो केवल यही वरदान दे दो, क्योंकि मेरा जो पुत्र है वो बड़ा होकर के भगवान का भक्त बने, ज्ञानी बने। तो संतों ने कहा कि वो तो वो बनेगा ही, लेकिन कुछ और वरदान मांगने हो तो मांग लो। तब अब जब सुनीति ने ये बात सुनी तो कहा कि अगर आप वरदान और कोई देना चाहते हो तो यही वरदान दे दो कि मेरी जो सौत है सुरुचि, उसके भी कोई पुत्र नहीं हुआ, तो उसके भी कोई पुत्र हो जाए। तो संतों ने कहा इतना करुणामयी और कौन होगा, क्योंकि जो अपनी सौत के लिए पुत्र मांग रही है।
और संतों ने कहा देवी आपकी यही इच्छा है तो सुरुचि के भी कोई पुत्र होगा। तो सुरुचि ने एक पुत्र को जन्म दिया जिसका नाम पड़ा उत्तम। ध्रुव जी महाराज एक दिन खेलते खेलते जब उस जंगल से बाहर आ गए तो गांव में पहुंचे और वहां उत्तम से उनकी मित्रता हुई। तो उत्तम ने पूछा कि आपके पिता का नाम क्या है? तो ध्रुव ने कहा मुझे नहीं पता, मेरी माता ने नहीं बताया। ध्रुव ने पूछा आपके पिता का क्या नाम है? तो उत्तम ने कहा मेरे पिता का नाम है महाराज उत्तानपाद। ध्रुव जी घर में पहुंचे और सुनीति अपनी माता के पास पहुंचे और कहा कि हे माँ, आज तक आपने मुझे मेरे पिता का नाम क्यों नहीं बताया? आप बताइए मेरे पिता का नाम क्या है? तब सुनीति कहती है कि अरे पुत्र, तूने मेरे जैसे दुर्भाग्यशाली के गर्भ से क्यों जन्म लिया? मैं तुझे अपने तेरे पिता का नाम तक नहीं दे सकती। तो ध्रुव जी ने कहा कि नहीं माँ, मुझे पता मेरे पिता का नाम क्या है। तब बात सुन करके सुनीति ने कहा तुम्हारे पिता का नाम है महाराज उत्तानपाद। ध्रुव जी बड़े प्रसन्न हुए कि मैं उत्तानपाद का पुत्र हूँ, मैं महाराज उत्तानपाद का पुत्र। अगले दिन दोबारा खेलने के लिए गए और कहा कि अरे उत्तम, हम दोनों भाई भाई हैं और तेरे पिता और मेरे पिता एक ही हैं। उत्तम महाराज उत्तानपाद के पास लेकर के गया और वहां पर ध्रुव जी महाराज पहुंचे हैं और अपने पिता की गोद में पहुंचे। अपने पिता की गोद में जब चढ़ने लगे, सुरुचि को पता चला। सुरुचि ने ध्रुव को उठा करके नीचे पटक दिया, कहा कि अगर तुझे अपने पिता की गोद चाहिए, ये राजगद्दी चाहिए, तो फिर उसके लिए वन में जा और जाकर के तपस्या कर नारायण भगवान की। जब वो प्रसन्न हो जाए ना तो उससे मेरा गर्भ मांग लेना कि सुरुचि के गर्भ से मैं जन्म लूंगी, भले ही ये तेरे पिता है पर मैं तेरी माता नहीं हूँ। तो ध्रुव जी महाराज के बात बहुत बुरी लगी। ध्रुव जी महाराज दौड़े दौड़े गए अपनी माँ के पास और कहा कि माँ, ऐसे उन्होंने ऐसे उसमें क्या गुण है वो छोटी माता में जो आप में नहीं है, तो वो आपका इस तरह अपमान क्यों कर रही थी? तब सुनीति ने कहा अरे पुत्र, किसी का बुरा नहीं सोचते, लेकिन उसने कुछ गलत तो नहीं कहा। भगवान का भजन करना तो अच्छी बात होती है, नारायण भगवान की तपस्या करो।
श्री राधे। भोले बाके बिहारी लाल की। सुरुचि, उनका नाम था सुरुचि, और सुरुचि कहते हैं सुरुचि जिसका मतलब अपने आप में ही रुचि रखना हुआ, और अपनी माँ के पास जाकर के रोने लगे और कहने लगे अपनी मैया से, और रोए रोए ध्रुव कहे मैया से, और नैनन बरसे मैया। और रोए रोए ध्रुव कहे मैया से, बंद न दिल में धी। मौसी की बोली मैया गई है कलेजा
ध्रुव कहे मैया से बंधे न दिल में दे।
मौसी की बोली मैया गई है कलेजा। मौसी की बोली मैया।
और माँ सुमति कहने लगी, और मत घबरावे कुंवर न कोई अपना है।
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 सच्चा द्वारिका भजन जगत सब सपना है।
सच्चा द्वारिका नाथ जगत सब सपना है।
सच्चा द्वारिका भजन जगत सब सपना है।
ओ सच्चा द्वारिका भजन सब सपना है।
और नाव पड़े मझधार हमारी हो गया आज अकेले।
मैया गई है कलेजा
और माँ ने ध्रुव जी को बहुत समझाया और ध्रुव जी कहने लगे कि माँ, और माँ तो कहती राम उसी को गाऊंगा।
माँ तो कहती राम उसी को गाऊंगा।
ओ माँ जो कहती राम उसी को गाऊंगा।
अरे माँ तो कहती राम उसी को गाऊंगा।
जब तक मिले न राम न खाना खाऊंगा।
जब तक मिले न राम मैं खाना खाऊंगा।
ओ जब तक मिले न राम न खाना खाऊंगा।
जब तक मिले न राम मैं खाना खाऊंगा।
क्यों रोती है माता मेरी नैनन बरसे।
और मौसी की बोली मैया गई है कलेजा
ओ मौसी की बोली मैया गई है कलेजा
ओ मौसी की बोली मैया गई है कलेजा।
जी कहने लगे कि मैया डाल डाल और पात पात पे डोलूंगा,
डाल डाल और पात पात पर डोलूंगा,
ये डाल डाल और पात पात पे डोलूंगा,
डाल डाल और पात पात पे डोलूंगा।
कहाँ रहते हैं RAM सभी से पूछूंगा,
कहाँ रहते भगवान सभी से पूछूंगा,
कहाँ रहते हैं श्याम सभी से पूछूंगा।
अरे कहाँ रहते भगवान सभी से पूछूंगा।
द्रुपद सुता की लाज बचाई अख करायो जी।
मौसी की बोली मैया गई है कलेजा। अरे रोए रोए ध्रुव कहे मैया से बंधे न दिल में धीर। मौसी की बोली मैया गई है कलेजा। मौसी की बोली मैया गई है कलेजा। मौसी की बोली मैया गई है कलेजा।
और तभी वहां से नारद जी गुजर रहे थे, तो नारद जी ने ध्रुव जी को देखा और नारद जी ने ध्रुव जी के पास आकर के कहा कि अरे तुम यहाँ क्या कर रहे हो इस घनघोर जंगल में? तो ध्रुव जी बोले कि मैं यहाँ भगवान को ढूंढने आया हूँ, भगवान को अपनी तपस्या से प्रसन्न करूँगा। तो नारद जी ने कहा कि अरे वन में भगवान नहीं मिलते, क्योंकि नारद जी सोच रहे हैं कि भगवान से मिलने के लिए तो आया है, लेकिन इसकी परीक्षा लेते हैं कि कहीं इसका विश्वास कच्चा तो नहीं है, पक्का विश्वास है। तो नारद जी महाराज परीक्षा लेने लगे कि अरे पुत्र, वन में भगवान नहीं रहते, वन में तो हिंसक पशु रहते हैं, सिंह, शेर, भालू ये सब रहते हैं, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? तब ध्रुव जी ने कहा कि शेर, भालू इन सब में भी भगवान ही निवास करते हैं, इनमें भी भगवान का वास होता है। तो नारद जी ने कहा कि अरे पुत्र, लेकिन तुम कितनी बार दिन में भोजन करते हो? ध्रुव जी ने कहा दिन में 4-5 बार मेरी माता मुझे अपने हाथ से भोजन करा करा। तो नारद जी ने कहा यहाँ तुम्हारी माता नहीं है, तुम यहाँ क्या खाओगे, भूखे कैसे रहोगे तुम? तो ध्रुव जी ने कहा कि अरे नारद जी महाराज, मेरी माता ने कहा है कि जब दांत नहीं तब दूध दिए और जब दांत दिए तो कुछ और भी दे दो। अरे जब दांत नहीं थे जन्म के समय तब माता के स्तनों में दूध आया था, दूध की व्यवस्था करी थी प्रभु ने। अब दांत दिए हैं तो आगे के भोजन की भी वही व्यवस्था करेगा। जो सबका पालन पोषण करता है वो मेरा भी पालन करेगा। तब नारद जी ने देखा कि विश्वास पक्का है। नारद जी ने कहा कि तुमने पुत्र कोई गुरु बनाया है? तो ध्रुव जी ने कहा कि अरे आपसे अच्छा गुरु और कौन होगा। तो नारद जी ने कहा कि ठीक है पुत्र। और नारद जी ने मंत्र दे दिया, द्वादशाक्षर मंत्र, ओम नमो भगवते वासुदेवाय। कहा कि इस मंत्र का जंगल में जाकर के जाप करना, प्रभु जरूर प्रसन्न होंगे। ध्रुव जी महाराज जाते हैं वन में और जाकर के समाधि लगा करके बैठ गए और ओम नमो भगवते वासुदेवाय का जाप कर रहे हैं। हे प्रभु दर्शन दीजिए, मन में कामना है। और ध्रुव जी महाराज प्रभु का जाप कर रहे हैं। ध्रुव जी की तपस्या का पहला महीना हुआ तो पहले महीने में ध्रुव जी 3 दिन तक कुछ नहीं खाते और तीसरे दिन केवल कंदमूल फल खा लेते हैं और तपस्या कर रहे हैं। जब दूसरा महीना चला तो 6 दिन तक कुछ नहीं खाते और छठे दिन केवल पत्तों को खा लेते हैं, तपस्या कर रहे हैं। ध्रुव जी की तपस्या का जब तीसरा महीना चला, तीसरे महीने में 9 दिन तक कुछ नहीं खाते और 9वें दिन केवल पानी पी लेते हैं। चौथा महीना चला, चौथे महीने में ध्रुव जी 12 दिन तक कुछ नहीं खाते और 12वें दिन केवल वायु का पोषण कर लेते हैं। इस प्रकार तपस्या कर रहे हैं। और जैसे ही 5वें महीना प्रारंभ हुआ, ध्रुव जी महाराज ने अपने श्वासों को बिल्कुल रोक लिया है और धीरे धीरे ब्रह्मरंध्र में जाकर के श्वास रुक गई। ध्रुव जी महाराज प्रभु से प्रार्थना कर रहे हैं कि हे प्रभु दर्शन दीजिए।
बोले वृंदावन बिहारी लाल की।